मैं रोशन तिवारी एक बार पुनः अपने YouTube channel let's easy to learn पे आप सबों का स्वागत करता हूं। यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel let's easy to learn को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो रेड बटन बटन दबाकर आप हमारे YouTube channel let's easy to learn को सब्सक्राइब कर ले। साथ ही आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आपको हमारे सभी नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। जैसा कि हमने इससे पहला वीडियो कक्षा 10 के अभ्यास के बीच में जो दिया गया था, अभ्यास पाँच के अभ्यास के बीच में जो प्रश्न उत्तर दिया गया था उसका प्रश्नों को का उत्तर को हल करवाए थे। आज हम लोग अभ्यास पाँच के तत्वों का आवर्त वर्गीकरण जो है उसमें अभ्यास में जो प्रश्न उत्तर दिया गया है उसको हल करेंगे। तो चलिए शुरू कर, वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें पहला प्रश्न है आपका, ऑब्जेक्टिव है, आवर्त सारणी में बाईं से दाईं ओर जाने पर प्रवृत्तियों के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो देखिए, तत्वों की धातुक प्रवृत्ति घटती है, संयोजकता ए में हो गया, बी में है संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ती है, परमाणु आसानी से इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं, इलेक्ट्रॉन ऑक्साइड अधिक अम्लीय होती है। तो परमाणु, इसका आंसर हो जाएगा परमाणु आसानी से आसानी से इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं। याद रखिएगा, प्रश्न में ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर कह रहा है कौन सा कथन असत्य है, तो इसमें यह कथन क्या है, असत्य है। आगे देखते हैं दूसरा नंबर का। दूसरा नंबर में आपका दिया हुआ है तत्व X X C L two का सूत्र वाला एक क्लोराइड बनाता है। तत्व एक्स है जो एक्स सी एल टू सूत्र वाला एक क्लोराइड बनाता है जो एक ठोस है तथा जिसका गलनांक अधिक है। आवर्त सारणी में यह तत्व संभवतः किस समूह के अंतर्गत होगा? जी हाँ, इसका देखेंगे आपका आंसर हो जाएगा एम जी। ठीक है, एम जी होगा वह तत्व है जो X C L two chloride एक क्लोराइड बनाएगा, एम मैग्नीशियम क्लोराइड बनाएगा। मैग्नीशियम वह तत्व है जो मैग्नीशियम क्लोराइड बनाता है, जो एक ठोस है जिसका गलांक गलनांक अधिक है और यह आवर्त सारणी में यह तत्व संभवतः किसी समूह के अंतर्गत है। ठीक है, आगे देखिए, आगे है आपका चौथा तीसरा नंबर का प्रश्न, किस तत्व में दो कोश हैं तथा दो इलेक्ट्रॉन के पूरा इलेक्ट्रॉनों के पूरित हैं? दो कोश हैं तथा दो इलेक्ट्रॉन, तो नियोन वह तत्व है जिसमें दो कोश हैं तथा दो इलेक्ट्रॉनों से पूरित है। इलेक्ट्रॉन विन्यास दो आठ दो है। किस तत्व का इलेक्ट्रॉन विन्यास जो है दो आठ दो है? तो मैग्नीशियम तत्व का इलेक्ट्रॉन विन्यास दो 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 आठ दो है, याद रखिएगा। उसके बाद है सी नंबर का प्रश्न, कुल तीन कोश हैं तथा संयोजकता कोश में चार इलेक्ट्रॉन हैं। तो सिलिकॉन तत्व है जिसमें कि कुल तीन कोश है और संयोजकता कोश में चार इलेक्ट्रॉन है। उसके बाद है डी नंबर का क्वेश्चन, डी नंबर में दिया हुआ है कुल दो कोश हैं तथा संयोजकता कोश में तीन इलेक्ट्रॉन हैं, तो वो बोरोन हो जाएगा। बोरोन में जिसमें कि दो कोश है और संयोजकता इलेक्ट्रॉन क्या है, तीन है।
आगे देखिएगा, दूसरे कोष में पहले से दो गुना इलेक्ट्रॉन होगा तो वह हो जाएगा कार्बन, जिसका कि दूसरे कोष में जो है पहले इलेक्ट्रॉन से दोगुना इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है, पहले कोष के मुकाबले दोगुना इलेक्ट्रॉन होगा। उसके बाद चौथा प्रश्न में ए बी सी करके दिया हुआ है। चौथा प्रश्न का ए प्रश्न है, आवर्त सारणी में बोरोन के स्तंभ के किसी के सभी तत्वों में कौन सा गुणधर्म समान है, यानी आवर्त सारणी के बोरोन के तत्व में स्तंभ में जो तत्व है उसमें कौन सा गुणधर्म समान है। उसके बाद इसी का बी नंबर का प्रश्न है, सारणी में फ्लू फ्लोरीन के स्तंभ में सभी तत्व के कौन से गुणधर्म समान है, यानी कि तत्वों का गुणधर्म क्या है, नहीं है, समान क्या है, ये सब पूछा गया है। चलिए तो इसका देखते हैं। इसमें आपको दिया गया है चार नंबर का आंसर है, बोरोन का जो है वो तीसरे ग्रुप से संबंधित है। बोरोन जो है वो तीसरे ग्रुप से संबंधित है। तीसरे ग्रुप के तत्वों के गुणों में निम्नलिखित समानताएँ हैं। वह समानताएँ इस प्रकार है, सभी तत्वों की संयोजकता इलेक्ट्रॉन तीन है, यानी तत्वों का जो इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन का जो संयोजकता होगा वह तीन होगा। सभी के ऑक्साइड का सूत्र आर टू ओ थ्री हो जाएगा और सभी के हाइड्रोक्साइड का आर एच थ्री हो जाएगा। उसी तरह से सभी तत्वों की संयोजकता क्या है, थ्री है। ये तो आप इलेक्ट्रॉन की संयोजकता थ्री है और तत्वों की भी संयोजकता थ्री है। उसके बाद दूसरा नंबर का आंसर देखिएगा, आवर्त सारणी में फ्लोरीन के स्तंभ के सभी तत्वों में निम्न गुण धर्म समान है। अब गुणधर्म क्या समान है वो देख लीजिए। तत्वों की संयोजकता समान है यानी कि एक है, और उसके बाद सभी तत्वों के बाहरी कक्ष में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है, सात है। चलिए आगे देखते हैं पांचवा नंबर का प्रश्न। पांचवा नंबर के प्रश्न में दिया गया है एक परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ सात है, जैसे कि पीछे देखे थे दो आठ दो है, तभी दो आठ सात दिया हुआ है। तो पहला प्रश्न इससे रिलेटेड है कि इस तत्व की परमाणु संख्या क्या हो जाएगी, तो इस तत्व की परमाणु संख्या दो आठ सात है, तो आप परमाणु संख्या के लिए जोड़ दीजिएगा, तत्वों का इलेक्ट्रॉन विन्यास जो है उसको जोड़ देना है, तो परमाणु संख्या सत्रह हो जाएगी। उसी तरह से दूसरा प्रश्न इसमें दिया हुआ है, निम्न में से कौन किस तत्व के साथ इसकी रासायनिक समानता होगी, तो परमाणु संख्या कोष्टक में दी गई है, तो परमाणु संख्या यहाँ पर कोष्ट समानता होगी, तो एफ नाइन जो होगा, ठीक है, एफ नाइन तत्व के साथ उपरोक्त परमाणु की रासायनिक समानता होगी, क्योंकि एफ नाइन के बाह्य कक्ष में भी इलेक्ट्रॉन सात हैं, यानी कि बाह्य कक्ष में जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो सात होंगे, इसलिए इसके क्या हो जाएंगे, तत्वों की समानता <clears throat> तत्व क्या हो जाएंगे, समान हो जाएंगे, रासायनिक संख्या रासायनिक समानता हो जाएगी। तत्व का रासायनिक गुण उसकी संयोजकता यानी बाह्य कोश में इलेक्ट्रॉन जो उपस्थित होता है उस पर निर्भर करती है। समझ में आ गया। चलिए आगे छठा नंबर का प्रश्न देखेंगे। छठा नंबर का प्रश्न है आपका, आवर्त सारणी में तत्व तीन तत्व तथा इसकी स्थिति निम्न प्रकार है। आवर्त सारणी में तीन तत्व जिसकी स्थिति दी हुई है, समूह सोलह में दिया हुआ है, समूह सत्रह में ए बी सी दिया हुआ है। तो ए धातु है या अधातु है, तो इसका है यहाँ पर तत्व ए ग्रुप सत्रह से संबंधित है जो कि आवर्त सारणी में दाईं ओर है, यह क्या है, एक धातु है।
आवर्त सारणी में सत्रह सत्रह से संबंधित है, जो कि क्या है, ये धातु है, ठीक है। उसके बाद बी नंबर का ए की अपेक्षा सी अधिक क्रियाशील है या कम क्रियाशील, तत्व सी ए की अपेक्षा कम अभिक्रियाशील होगा, क्योंकि एक, क्योंकि एक समूह के नीचे की ओर जाने पर अभिक्रियाशीलता क्या हो जाती है, घट जाती है। आगे देखेंगे सी नंबर का प्रश्न कह रहा है, सी कह रहा है कि आकार बी से बड़ा होगा, सी का आकार बी से बड़ा होगा या छोटा होगा, तो तत्व सी का आकार जो है वो बी से छोटा होगा, क्योंकि आवर्त सारणी में बाएँ से दाएँ और जाने पर तत्वों का आकार क्या होता है, कम होता है। याद रखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तत्वों की आवर्त सारणी में जब आप बाएँ से दाएँ की ओर जाएँगे तो तत्वों का आकार क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, क्योंकि बाएँ से दाएँ की ओर जाने पर नाभिकीय आवेश क्या होता है, बढ़ता है और तत्वों का आकार छोटा हो जाएगा, जो इलेक्ट्रॉनों को उसकी अपनी और आकर्षित करके परमाणु को आकार कम कर देता है, परमाणुओं के आकार को क्या कर देगा, तत् कम कर देगा, ठीक है। उसके बाद है आपका तत्व ए जो है, तत्व ए किस प्रकार के आयन है, धन आयन या ऋण आयन बनाएगा, तो तत्व ए जो होगा वो ऋण आयन बनाएगा। समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपका प्रश्न सात, प्रश्न सात में दिया हुआ है नाइट्रोजन जिसकी परमाणु संख्या सात है तथा फास्फोरस जिसकी परमाणु संख्या क्या है, पंद्रह है। आवर्त सारणी के समूह पंद्रह के तत्व हैं। इन दोनों तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिए, इनमें से कौन सा तत्व अधिक ऋण विद्युत होगा और क्यों। तो नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो पाँच है, जबकि फास्फोरस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ और पाँच है। नाइट्रोजन एक नाइट्रोजन फास्फोरस से अधिक ऋण आय ऋण विद्युत होगी, क्योंकि हम जानते हैं कि एक समूह के ऊपर से नीचे की ओर जाने से जाने में प्रभावी नाभिकीय आवेश क्या हो जाता है, घट जाता है तथा बाहरी इलेक्ट्रॉन नाभिक से दूर हो जाता है और इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने की प्रवृत्ति कम हो जाती है। समझ में आ गया। चलिए आगे देखते हैं आठवें नंबर का प्रश्न। आठवां नंबर का प्रश्न है आपका, तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का आधुनिक आवर्त सारणी में तत्व की स्थिति से संबंधित संबंध है। तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है आधुनिक आवर्त सारणी में जो तत्व की स्थिति है उससे क्या संबंध है। तो देखिए, किसी तत्व के इलेक्ट्रॉन को विभिन्न कक्षाओं जैसे के एल एम आदि में व्यवस्थित करने की क्रिया को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहते हैं। यानी के एल एम की में जो व्यवस्थित किया गया है तत्वों को, तो इसी को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहा गया है। किसी भी तत्व के विन्यास के आधार पर हम आवर्त सारणी में तत्वों की स्थिति बता सकते हैं। यानी उसके विन्यास के आधार पर जो है हम आवर्त सारणी में तत्व की क्या स्थिति है इसके बारे में हम बता सकते हैं। जैसे नाइट्रोजन नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक सात है, अतः नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो और पाँच होगा। नाइट्रोजन के बाहरी कक्ष में पाँच इलेक्ट्रॉन, अतः यह तत्व पांचवें समूह में स्थित है। यानी कि आप देख रहे हैं बाहरी तत्व में कितना पाँच है, इसलिए यह तत्व जो हैगा पांचवें समूह में स्थित होगा और इलेक्ट्रॉन का विन्यास में दो कक्षाएँ होगी, अतः यह दूसरे आवर्त में होगा। इस प्रकार किसी भी तत्व के विन्यास द्वारा हम आवर्त सारणी के तत्व में इस तत्व की स्थिति को ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, आगे देखिएगा नौवां नंबर का प्रश्न। नौवां नंबर का प्रश्न है आपका, आधुनिक आवर्त सारणी में कैल्शियम यानी जिसकी परमाणु संख्या 20 है कि चारों ओर 12, 19, 21 और 38 परमाणु संख्या वाले तत्व स्थित हैं। ठीक है, इनमें से किन तत्वों में भौतिक एवं रासायनिक गुणधर्म समान है? किन तत्वों के जो है भौतिक और रासायनिक गुणधर्म समान है? फिर से एक बार प्रश्न को रिपीट कर देंगे। आवर्त आधुनिक आवर्त सारणी में जो है वो कैल्शियम जिसकी परमाणु संख्या कितनी है 20 है कि चारों ओर 12, 19, 21 और 38 परमाणु संख्या वाले तत्व स्थित हैं। इनमें से किन तत्वों की भौतिक भौतिक एवं रासायनिक गुणधर्म कैल्शियम के समान होगा? तो देखिए आधुनिक आवर्त सारणी में कैल्शियम के चारों ओर 12, 19, 21 तथा 38 परमाणु संख्या वाले तत्व स्थित हैं। इनमें से सिर्फ परमाणु संख्या 19 और 21 वाले तत्वों की भौतिक, याद रखिएगा 19 और 21 वाले तत्वों की भौतिक गुण ही कैल्शियम के समान होगी, क्योंकि इनका द्रव्यमान कैल्शियम के द्रव के समतुल्य है और द्रव्यमान समान होने पर भौतिक गुण समान है। इनमें से सिर्फ परमाणु परमाणु संख्या 12 और 38 वाले तत्वों के गुण कैल्शियम के समान होंगे। यानी कि देखिए 12, 19 और 21 वाले तत्वों के भौतिक गुण समान होंगे, जबकि 12 और 38 वाले के जो है रासायनिक गुण समान होंगे, क्योंकि ये कैल्शियम समूह में है और कैल्शियम समूह में उपस्थित संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की संख्या इन तत्वों की संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की संख्या से के समान होती है। समझ में आ गया? चलिए आगे देखिए। आगे है आपका दसवां प्रश्न। दसवां प्रश्न कह रहा है आधुनिक आवर्त सारणी एवं मेंडलीफ के आवर्त सारणी में जो तत्वों की व्यवस्था की गई है, व्यवस्था की तुलना कीजिए। ठीक है, आधुनिक आवर्त सारणी एवं मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है उसमें तत्वों की जो व्यवस्था की गई है इसको उसका जो है तुलना करना आपको। तो मेंडलीफ की आवर्त सारणी के अनुसार तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु भार के फलन है। ठीक है, यानी तत्वों का जो गुणधर्म है उसके परमाणु भार पर पर निर्भर करेगा। इस सारणी में आठ समूह तथा छह आवर्त सारणी में आठ समूह है कुल और छह आवर्त है। इस आवर्त सारणी को आवर्त सारणी की निम्नलिखित सीमाएं हैं। पहला इसमें दिया हुआ हाइड्रोजन तत्व को सारणी में उचित स्थान नहीं दिया गया है, समस्थानिकों को सही ढंग से व्यवस्थित नहीं किया गया है। एक समस्या यह भी है इस इसके आवर्त सारणी में, आधुनिक आवर्त सारणी में कि जब हम एक तत्व से दूसरे तत्व की ओर बढ़ते हैं तो उसके परमाणु द्रव्यमान नियमित रूप से नहीं बढ़ता है, इसीलिए यह अनुमान लगाना कठिन होगा, हो जाता है कि तत्वों के बीच तत्वों के बीच कितने तत्व खोजे जा सकते हैं। समझ में आ गया? चलिए आगे देखते हैं। आगे है हमारा इसी का अध्ययन है, जबकि इसके विपरीत आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार तत्वों के रासायनिक गुणधर्म उसके परमाणु क्रमांक के आवर्त फलन है। इस सारणी में 18 समूह और सात आवर्त बनाए गए हैं, ठीक है। जबकि आधुनिक आवर्त सारणी, उससे पहले जो बताया गया था वो क्या था, मेंडलीफ के द्वारा जो आवर्त सारणी दिया गया था उसके बारे में था। अभी है आधुनिक आवर्त सारणी के बारे में। तो आधुनिक आवर्त सारणी में जो है परमाणु के क्रमांक आवर्त फलन है। इस सारणी में 18 समूह और सात आवर्त हैं। उससे पहले वाला जो था उसमें आठ और छः था। अभी क्या है, 18 समूह है और आठ आवर्त है। तथा कुछ तत्वों में लेथेनाइड एवं एक्सेनाइड के लिए अलग से स्थान दिया गया है, यानी कि जो नए तत्व है जिसके बारे में कि नहीं ज्ञात है या फिर जो नया तत्व खोजा जाएगा उसके लिए भी इसमें जगह छोड़ दिया गया। उत्कृष्ट गैसों के अक्रिय व्यवहार को देखते हुए उन्हें उचित स्थान भी दिया गया है। जो उत्कृष्ट गैस है जिसका कि व्यवहार अन्य से अलग है तो उसके लिए अलग स्थान भी इसके आवर्त सारणी में दिया गया। इस प्रकार आधुनिक आवर्त सारणी को देखते हुए मेंडलीफ की आवर्त सारणी की तुलना में कई सुधार हुए हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा। तो हाँ, ये अभ्यास के बीच का प्रश्न उत्तर यहीं समाप्त होता है। अब हम लोग अभ्यास को आगे बढ़ाएंगे और अभ्यास छठा का प्रश्न उत्तर जैव प्रक्रम है उसको देखेंगे। आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहें और अधिक से अधिक हमारे वीडियो को देखें और इसका फ़ायदा उठाएं और बोर्ड में आप अच्छा मार्क लाएं, यह हमारी कोशिश रहेगी। हम और वीडियो आप डालते रहेंगे, आप लोग चैनल पर बने रहें। आज के लिए इतना ही, फिर एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।